नमस्का किसान भाई राम कलाशी अलों हमारे प्रताब को बिलोशी निमा सबका स्वागते आज किसान भाई यहां बात करने वाला हूँ आप जो गाय देख पा रहा है इस गाय को आज 9 महिना 10 दिन हो चुका है लेकिन अभी तक बच्चा नहीं दिया है इनके जो किसान हैं उनका नाम है राजियु कुमार पिताजी का नाम राम सागर सिंग वाड नमबर 17 मकस सपूर वीहट बरवनी बेगू सराय बिहार से हैं एक किसान सवाल पार्ट 81 है आपके भी कोई सवाल है कोई गाय को दिक्कस मेंस्था है आप भी अपने वीडियो को भेच सकते हैं हमारा वाड सा नमबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा अगर किसान भाई हम बात करते हैं इस गाय को तो आज जो है इस गाय को 9 महिना 10 दिन हो गया है यहाँ देखा जाता है किसान भाई नॉर्मली जो होता है 9 महिना 9 दिन पर गाय बच्चा कर देती है लेकिन इस गाय को 9 महिने 10 दिन हो गया है लेकिन अभी तक बच्चा नहीं दिया है आप देख पाएं किसानवजी से डिस्चार्ज भी किया है और थन देखने को मिल रहा है बहुत ज़्यादा अडर नहीं है यह क्या है देशी नसल की गाय है जो ज़्यादा थन नहीं करती कुछ हैसी भी गाय देखने को मिलता है कि जिस दिन बच्चा करने को रह जाता है एक घंटा दो घंटा या पांच घंटा पहले भी थन करती है तो नसल उपर डिपेंट होता है उनके थन का अडर साइज बढ़ने का तो इस गाय का जो अडर है थन है काफी जो है भीक्सित नहीं है छोटा ही थन है इसका और अगर हम बात करें बच्चा करने का तो देख पाएंगे डिस्चार्ज मोटा से किया है अगर दिस्चार्ज इस तरह से करती है तो एक अनुमान लगा जाता है कि आज रात या कल सुबा तक बच्चा कर देगी और किसन भाई यह देखने को मिलता है कि जब हमारी गाय बच्चा करने वाली होती है तो उसके पूँऌश के बगल जैसे कि आप देख पाएंगे पूंच के बगल गढधा बनने लगता है यानि गढधा बनना सुरू हो जाता है जिससे हम एक अनुमान लगा लेते हैं कि हमारी जो गाय है अब जल्द ही बच्चा देगी तो यही सभी अनुमान से लगता है कि यह गाय जो है आज साम को या कल सुबा तक बच्चा कर देगी हम सभी किसानों से यही कहना चाहूंगा अगर आपकी गाय को जैसे सुस्त पढ़ गई है बैट गई है पागुर नहीं कर रही है चारा नहीं खा रही है पानी नहीं पी रही है लेट गई है पस्त हो गई है तो उस समय आपको चाहिए अपने नजदी की पसु डॉक्टर से संपर करें अगर आपकी गाय बेलकुल स्वस्त है खा रही है उठ रही है बैट रही है और चल रही है पागुर कर रही है जुगाले कर रही है तो समझ लेजिए कि कोई खास प्रोब्लम नहीं है अगर फिर भी आपको लगता है कि हमारे गाय को प्रोब्लम हो सकती है तो आप अपने नजदी की पसु डॉक्टर से संपर कर सकते हैं तो किसान भाईयों हमें उमीद है कि आप लख संद में आगया होगा वीडियो को लाइक जरूर करें